असलाम लीकूम है कैफ 8 लेक्चर 87 लेक्चर का अगास करते हैं डिसकस करेंगे इसमें हम प्रैक्टिस क्वेस्टेंज वो आपकी होम साइन्मेंट के स्टडिस तो कल दो क्वेस्टन रहे थे एंड पर जब आप कर रहे थे नहीं सर बस होगी अब तो आज उन कुएस्टन को ड लेक्चर था उसके कशुछ क्वेस्टन को डिसकस करेंगे त्यार है चलिए जिए सबसे पहले क्वेस्टन 10 । क्या करने सबसे फाले एक्जेंड में रिक्वायरमेंट सारे पेपर एक तरफ और और एक तरफ तरफ एक तरफ छेaffeयं दे टिण एक तरह discuss how you would deal with each of the above situation and a possible implication of the above on the audit report procedures भी पूछ रहा है and effect on the implication of effect on the report भी पूछ रहा है दो situations है उसमें यह में रहल हैं जो second part हमने कर लिया था वाग लगी थी ऐसा चलिए टैन यूर दाड़ी पार्ट at BLC and company chartered commanders following matters are under your consideration artificial technologies limited has recognized an intangible assets of rupees 100 million in respect of development cost relating to software which ATL expects to market in future the forum स्थेहन में आगया पिक कर लिया हमने कौन से procedure पूछना चाहरा है development cost intangible assets में intangible में कौन से development cost market research conducted by ATL indicates a promising demand for such software demand है market में however expected cost required to complete the software has increased significantly and ATL requires further rupees 50 million to complete the project 50 million मजीद चाहिए since ATL has already utilized its existing credit limit on other project it is facing difficulty in raising finance for the above software problem क्या है इसी तरह का question उसने एक पहले भी पूछा हुआ है कि आपके पैसे खतर प्रोजेक्ट चल रहा है पैसे पूरे हो तो मेरा ख्याल यह है कि हम सिदा सिदा इसको करें करें कियों क्या करना है पहले प्रोसीजर पर फार्म करना है यह वैल्यूएट करने के लिए क्या अवेलिबल है कि नी आल्टरनेट सोर्स यानि कोई दूसरे बैंक से ने फाइनासिंग रेंज हो गई हो शेर होल्ड हो से किसी डिरेक्टर ने इंडर्स फ्री लोन दे दिया कुछ भी डिरेक्टर से शेर होल्डर से बेंक वगारा से कल labeled या कूछ प्रोसीजर नहीं पर फार्म करना भाई यह मसला तो उसने बताया ना पैसे फ़तम हो गए हैं इसको तो हम आल्टरनेट सोर्स के प्रोसीजर लिख दी है क्या यह जो उपर उसने रेकागनाइज किया है फंडर्ड मेर उसके प्रोसीजर यह डूरिंग यह ट्रांजेक्शन नह एंद्ध नोजेंगें किस टीजके उपर लेंगे क्या पुचेंगे मेरा क्वेसर बड़ा सिम्पल है आफसे मैनिज्मेंट रिप्रेसेंट इशन करेंगे हम इस क्वेसर नहीं किस चीजड पर या नि क्या पूछेंगे मैनिज्मेंट से एक्सपर्ट को बिलकुल बिलकुल किसी इटी एक्सपर्ट को इंगेज कर सकते हैं क्याकि वह में इसकी फिजिबिल्टी के बारे में इसकी मार्किय डिमांड के बारे में बताए एक्सपर्ट आगर तो आर्टरनेर है और आर्टरनेट फिनास बी अविलिबल है पूरी बार बताओ फिर बार कहा था यह कह रहा था यह की अडिर मेंटर किसना इंकूड करना है एक बता रहा था हूँ ता रहा हूं worked इसमें आमसे से मेंटर नहीं आएगा की अडिर मेंटर क्यूं आएगा यह एसा एरिया है है और यह उस लिस्ट में है यो पाड़ में लिस्ट लेकिन उस लिस्ट में आपको दो आइटेंबस बाद में भी लिखवाई थी वह कुन सी थी है सैल्फ कंस्ट्रक्टेड फीक्स एसड़ फ्रीस इंटैंजिबल तो था इंटैंजिबल एससेट में किया अगर ठीक हाँ कि अगर क्राइटेरिया मेड नहीं करता इसको राइट और नहीं किया राइट आफ उस सुरत में प्रॉफिट दिया वाना क्लेक्लेशन करेंगे तो मटेरियल है पर्वेसिव तो नहीं है नहीं है 50% से कम है चाच्चु 100 मिलियन है उदे दोसो सतर है 50% से कम है material है qualified opinion expressed करेंगे क्या किया शूरत में ins vert किया तो किया अडर्मेटर आएगा नहीं राएगा अच्छा स्थे जा इससे किया बना लेता है जब कभी qualified जाने का अधिन के स्क्छा पूछ को अधिन आ चाद इस में कहे रहाऊं मैं कहे रहा हूं कि इस क्वेसन में What a क्या कॉलिफाइब नाएगा कि यहाओं इसमेटर की वज़ा से की यहाद्र की वज़ासे आसकता है और मैटर कभी तो यही वसून था कि कि अगर मैटर सही है डिस्क्लोज्ड है तो हैं तो मैटर हाएगा और अगर डिस्लोज नहीं है तो फिर qualified opinion होगा miss statement है ना mcism matter नहीं आएगा तो स्वर्वन क्या concern बना लेता है कि जब कभी qualified opinion आएगा mcism matter नहीं आएगा जो गलत है concern क्यों उस issue की वज़ा से नहीं आएगा mcism matter क्योंकि वो qualified opinion में चला गया किसी और issue की वज़ा से mcism matter आ सकता है clear इसमें कोई problem second part थो हमने कर लिया था अगले question की तरफ चले वैसे तो इतनी को प्रैक्टिस हो गया कि अब आप खुद से भी आप उंगली पकड़े के चलने की तो जुरूरत नहीं आप इतने को बड़े होगे हैं खुद से case study solve कर सके के भी भी डरते हैं case study से ढ़रते हैं कोई बात नहीं को आगे चलते हैं थोड़ी यहर प्रैक्टिस कर लेते हैं कोई बात नहीं अब यास्ता ऐसे उंगली पकड़े की चलना शेकता है और और अधिक पार्टनर ओफ फॉर्म ना रिकार्मेंट रिकार्ट डिसक्राइब दस्क्राइब अप्रफिप्रफिंट इन एच अव तब आप सेशन नहीं देना उसको सिर्फ नाम बताना है कौन सा पहरा है ठीक है ना भी लिखना तो हमने कौन सा लिखते हैं आता थोड़ी है अगर जब अगर कहें ड्राफ्टनिंग तो फिर ड्राफ्टनिंग करेंगे अगर ना बता है तो ड्राफ्टनिंग नहीं करनी होती है इससे पहले हमने बहुत से क्वेस्टन ऐसे की हैं जिसमें उसने एंड पे लाइन नहीं लिखता है जब ड्राफ्टिंग करवाता है ना तो क्लियरली ड्राफ्ट मैंने लिखके दो जब ड्राफ्टिंग करवाएग तो क्लिरली यह लफल लिखेगा दा प्राफिट विफॉर टैक्स अफ तारिक लिमिटेड फार दी एर एंडिर तीस जून दोजा सतराइज रुपीज सेमन नाइंटी मिलिया है टी एल प्रवाइड थ्री यह वारंटी टू इस कस्टमर हां आज ही किया वारंटी परवियन और दिटिगेशन यह दो कर लिए एर यह वारंटी और लिटिगेशन तो समय लिए आपने प्रवियन केंटिजनशी का एजिया कर लिया कि आप लेकिन इसके रिप्रडुक्श्टिंश्ट कि ब्याद कर लिए प्रुशान पूछा तो आपने रटा लगा लेंदेंट इसका प्र एक एक मेंड़्यमेंट करती है और वरंटी में न सबसे हम चीज़ पता है उसमें जो फार्मला यूज होता है एक में केस पड़ा था उसमें बताया कि वरंटी करने का फार्मला था उसमें प्रॉबिल्टी भी होती है हम तो हैर हमारे स्लेबिस में प्रैक्टिकली कितने परसेंट चांस है क्या तो उस और को स्टैट थोड़ी कम गम आती थी उसमें एक छोटा सा एरर था वो उसको नहीं आडिंटिफाई कर पाया और और कैल्कुलेशन फार्मला देखा फिगर्स देखी कैल्कुलेशन उसने ठी ठीक है उस एक छोटे से फार्मला की वज़े से मिलियंज की मिस्स्टेटमेंट थी प्रवियन अंडिस्टेट हो रही थी लेकिन अडिटर के पास क्योंकि वो स्टैसेस्टिशन नहीं था स्टैट इतनी आती नहीं थी उसको एरर को इडेंटिफाई नहीं कर सका इसलिए ठीक है तो कह रहा है वो खुद कैलकुलेशन करते हैं अच्छा करते हैं मेरिजमेंट का हमें कोई इतराज नहीं है मेरिजमेंट करीजाओ दा प्रॉसेस कंप्लेक्स एंड बेंस्टों वेरियस अजंप्शन्स एक्सपार्ट इससे कनफर्म हो गया एक्सपर्ड लाजमी एक्सपर्ड के आने से पहले भी कोई काम करना है और उसके जाने के बाद भी आने से पहले क्या करना है और उसके जाने के बाद क्या काम करना है इसके जाने के बाद इसके एक्सपर्ट नहीं करते क्या कि एक उसके आने से पहले एक्सपर्ट करेंगे ना उसमें दोनों प्रसीजर लिखेंगे उसको एक्सपर्ट करना और इसके वर्क की एडिक्वेसे के भी लिखेंगे और मैंने कहा भी एस है लेकिन क्वेस्ट में जब क्लियर ली क्या चुका है वह थोड़ी स्लूशन में लिखेंगे तो सिर्फ दूसरा काम कौन सा वैल एडिक् चुका है इसली के एक्सपर्ट जो है जो वक है उसमें असम्शंशन रिलेटिंग तू पर वियन वारंटी देखेंगे वह याद है आपको प्रोसीजर थे कौन से वैल्यूट एडिक्वेसिशी जो आमने लिखने हैं बैल्यूट एडिक्वेसिओ वर्क में कौन से एक मेरा कोई टाइम लो टाइम लो अजम्शन जो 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 जम्शन उसना ली होंगी उनकी एडिक्वेसी को चेक करेंगे चैप्टर 18 याद नहीं किया कंफर्म मैं लिखवा लो मेरे से हंड़ आपके लफाज से पता चल गया एक्यूरेसी कंप्लीटनेस एंड रैलिवेंस ऑफ सोर्स डाटा रैलिवेंस एंड रिजनेबलेस और रिजनेबलेस और फाइंडिंग और कंकुलियन एंड ये तीन प्रस्वीजर तो हमने लेखने हैं ठेक है उसके बाद जिस तरह हमने रिवैल्यूएशन रिपोर्ट में कोई चारपमाच अपनी तरह से भी प्रसीजर लिखे थे ना याद है मजीद कि जो रिपोर्ट दे दी वो तो चेक कर ली अब हम देख लें कि फाइनेशल स्टेटमेंट्स में जो माउंट रिकार्ड हुई है वो रिपोर्ट के मताबिक ह है के नहीं अब हम देख लें जो डिस्क्लोईयर्स देने थे वो डिस्क्लोईयर्स दिया के नहीं दिये बहुत होना चाहिए के नहीं तो एक दो बढ़ जाएंगे ना हमारे टोटल चार हैं तो दो च्छे हो जाएंगे एक्सपर्ड की अडिक्वेसी के प्रसीजर चार है के तीन है चौते में दो बाते कर रहा है एक एक रिजनेवल ऐसा फांडिंगर कंक्लूइन और दूसरा कंसिस्टेंसी विद अधर एविडस वो चुक्छे एक रिएंड में लिखे इसलिए आप उसको तीन गिनते हैं तो आप गारा के फानेंशल स्टेटमेंस में इंक्लूड किये गए हैं इंपक्ट रॉन रिपोर्ट यह भाई बताएंगे कि नहीं क्यों नहीं बताएंगे आप बताएंगे बड़ और मजे बतादो इंपक्ट रॉन रिपोर्ट बता दो क्लास में बैठके कहीं और पहुंचा हुआ है और अब देख रहे हैं उदर जिदर पहुंचा हुआ था या भाई ये पैक्टन रिपोर्ट बता है अगर एक्सपर्ट की रिपोर्ट से पता जलता है कि वैलिएशन रीजनेबल है फिर तो कुछ नहीं अन्मोडिफाइड ओपीनियन मैनेजमेंट से वह नहीं सीधी बात कर वाई कि एक सर्व लिस्ट में नहीं है उसके उपर नहीं आते अपनी जज्जमेंट को बताना ज़रूरी है सिंपल लीजन है क्यों लिखा क्योंकि की आडिमेटर के लिस्ट में था क्यों नहीं लिखा क्योंकि उसकी लिस्ट में नहीं था सेंपल और एमसे मेटर की लिस्ट में था लेकिन फिर भी एमसे मेटर क्यों नहीं लिया क्योंकि क्वालिफाइड ओपीनियन था बई क्लियर आगे चलें अच्छा यह आपने ज्यात्ती किया वैसे हमारे साथ आपने कल फर्माईश की भाही ने कहा ओके अब देखे कितने स् लेकिन जो इसका इस्तमाल था आगरी हुआ था आना चाहिए था ना बच्छों को बाहरा तो नहीं अच्छा अच्छा सुबह मैं हरान हूं इस चीज़ पहरान होता हूं सुबह भारिश हुई ना तो कलास में स्ट्रूंट बहुत कम थे क्यों भला बारिश हो रही थी अच्छा सुबह की कलास में स्ट्रूंट जितने थे इस वक्त उससे भी कम है क्यों बारिश तो अभी भी हो रही थी जब घर से आना होता है ना तब बारिश बड़ा तंक करती यह साइस मुझे समय नहीं होता है यह इसे हैं यह इस प्रफ यह फंट इस प्रफ लिम्टेट फार दाड़ यह एंड यह एंड तीस जून दोजा सत्रह दाट इंड वास नाट अबल तो पर्फार्म इंड इन वैंट्री कांट अट इन विकाउज अपाइंड वास मेड वन पंदरह जुलाई दोजार सत्रह सीदी सीदी स्कॉप लिमिडेशन नहीं क्या करना है पहले प्रोसीजर भी लोगाने अब प्रोसीजर पूछें उसने तो कोई होंगे बताने हैं हाँ जी क्या करें अच्छा इस क्वेस्ट में प्रोसीजर तारीख को फिर क्या करेंगे अच्छा एक मिन्ट है रहे जिस जो स्वेंट आंसर देगा वो हाथ लाइक कोना अंसर देना चाहता है शाबाश बताईए मेरे भाई इसी क्वेस्टन को से पता चल गया है जी भाई बताओ क्वेस्टन इस सिच्वेशन में क्या प्रोसीजर प सब्सक्राइब कर लिए ठीक है स्टैप नमबर टू रिकंसिलियेशन बनाएंगे रिकंसिलियेशन और देखेंगे इंटारम सेल और पर चैजिस कितनी है और और पहले सेल्ज को पकड़ लें सैंपल बेस पे सेल्स की ट्रांजेक्शन को सेलेट करके स्पोर्टिंग डाकुमेंट के साथ मैच करेंगे स्पोर्टिंग डाकुमेंट के नाम लिखेंगे बोल बोल फिर गुट डिस्पाइज नोट होगा सेल इन्वाइस होगी शाबाश सेल्स आडर होगा कस्मर की अगनालिजमेंट होगी परचेज का सैंपल स्टैट करके उसके स्पोर्टिंग के नाम बताएं गोड़ सीट नोड़ पर्शेज इन वाइस यह सप्लाइर इन वाइस मुसे बाजुकात कहते हैं पर्शेज आडर शाबाश अच्छा बडिबल को ठेगा ठीक अच्छा और यह भाई को दे भाई को चाय का कब भी दें समोसा भी दें पचास का इंपक्ट और रिपोर्ट इंपक्ट और रिपोर्ट कौन बताएगा अगर एविदेंस अब्टेन कर लिया हमने और एविदेंस मिल गया ठीक है अन्मोडिफाइड ऑपीनिन एक्स्पैस करेंगे और की अडर मैटर दे देंगे की अडर मैटर की लिस्ट में था अधर मैटर क्यों और कोई नहीं बोलेगा इसका स्ट्रूशन खोला हुआ है की अडर मैटर किसलिए लिस्ट में नहीं है ना तो क्या इंक्लोड करेंगे अधर मैटर है अधर मैटर क्यों क्वेस्टर में किस information से बता चला थे अपाइंटीड का लफाज है अपाइंटीड और री पाइंटीड में फरेंग बताया था था ना अपाइंटीड का मतलब नीशल अपाइंटीड का मतलब रेकरिंग अडिट कलियर यह सब एक स्टेटमेंट देने लगा हूं आपने उसे yes या no करना और कोई नहीं बोलेगा इस situation में अगर evidence obtained नहीं होता ये scope limitation होगी और डिस्क्लेमर ओपीनियन इफ एफ़ेक्ट इस पर्विसिफ इसमें withdrawal की बात करनी है के नहीं करनी विड्रॉल की बात नहीं क्योंके scope limitation है management नहीं करनी लेकिन अगर qualified या disclaimer ओपीनियन दे रहे हैं तो उस सुरत में other matter paragraph नहीं आएगा ये statement सही है के गलत फिर से सुन ले फिर से सुन ले इस situation मेंगर हम evidence obtain नहीं कर पाते तो हम qualified या disclaimer opinion express करेंगे इस सुरत में जो other matter paragraph था जो आपने कहा कि आएगा चुकि अब qualified या disclaimer opinion दे रहे हैं तो मेरा क्याल है other matter paragraph नहीं आएगा हां other matter paragraph फिर भी आएगा other matter paragraph किसी और reason की वजह से आ रहा है other matter paragraph नीशे scope limitation by management होती और उसका effect पर्वेसिव होता और वेड्रॉल पॉसिबल और प्रैक्टिकेबल ना होता other matter paragraph तो disclaimer of opinion एक्सפרाइस करते लेकिन क्या over effect आता other matter paragraph कि की यजराडरुज बिल्कु ठीक क्योंकि की यजराडर्र मेटर्प फिर अएगा क्लेरली उसने कहा हुआ है कि एकर disclaimer of opinion एक्सפרाइस करें या adverse opinion एक्सPRेस करें सिर्फ डिस्कलेवर ओपीनन पर कहा है एडवर्स पर नहीं कहा हाँ तो मैंने इसे लिए आया कि ताकि मेरी गलती पकड़े मैं यह थोड़ी कहा हां में हां मेला ले वो बस उन वो भाई बज लिए जाज़त आपके लिए जाज़त नहीं है करें तो एडवर्स पर ना रहा हो किया ऐडिन मेटे सकते है औरस आ रहा हो तो कि बाई चटनी नहीं लेकिया है ऐसे नहीं कर रहे हैं चटनी है ना तो एड़र्स ओपीनियन एक्स्पेस कर रहे हो क्या की अडिमेट रहेगा आएगा आएगा शाबाश सबस्ट 딱र रहे हैं si marit for specific requirement requirement for each of the above independent matters state the added procedure which may be performed by your audit team each of the top इस लिखा हुआ है यह लादा रादा दोनों का डिसकस्ट मेड रीज़न इंप्लीकेशन वही होता है कि बताना है मिस्टेटमेंट के स्कोप लिमिटेशन है अब बताना है इफेक्ट क्या होगा रीज़न का मतलब यही होता है तो पहला है यहार पार्टनर इन फिर्म फिर्म फट्रड गांटर फॉल्विंग इंडिपेंडेंट मैंटर्स और अंडर यूर कंसिडरेशन को को सब्सक्राइब पहला राव्ट फञनेंशल स्टेटमेंट्मेंट्स ऑफ यह लिमिटेट फार्ड यह रेंडेट थिफर्स जन् फार फुल्फिलिंगे लाउस स्पेशलाइज अडर ओफ ए फॉरं कस्टमर स्पेशलाइज अडर पूरा करने के लिए इंवेंट्री बाइ कर लिए थी दूटु सदेन इंपोजिशन ऑफ इंपोर्ट रेस्टिक्शन इंडिफॉरं कंट्री कस्टमर कैंसर्ड गांटर ऑड हिए मसला गोइंग कंसर्ड का है यहां कोइंग कंसर्ड का क्यों direito कि अंवेंट्र कोई सब्क्सट्र कोई इसी इंफर्मेशन नहीं है जिस से में लगें कि वह क्ष्ट्र किस्ट्र मैजर है और इतना मैजर कि 20 परसंड थर्टी परसंड 40% आफ रेवन्यू एक हैर vê lo, के ला मेजर नहीं मेजर के साथ है डीशन इन्फरमेशन देता कि मेजर भी कैसा कि उससे 20 पसंट 30 पसंट 40 पसंट रहा है फिर हम कहते हैं अभी तो वह रेगुलर उसका कस्टमर है तो मसला गोईंग कंसर्ण का नहीं इन्वेंटरी का इन्वेंटरी की कौन सी इस दर्शन पर रिस्क है इन्वेंटरी की कौन सी इस दर्शन पर रिस्क है वैलियूएशन पर यानि इसको हमने इन्शोर करना है कि यह वाली इन्वेंटरी लोर अफ कॉस्ट एन्रवी पर आए यह तो आज ही पढ़े हैं अभी पढ़े हैं एन्रवी के लिए एस्टिमेंट सेलिंग प्राइस देकhेंगे देखेंगे कि किसी दूसरे कस्मर की अर्डर मैं यूज हो सकती है कर य hallway नहीं अ सकती तो इसकी प्राइस क्या है मार्किट मार्किट प्राइस क्या है ताकि इसे राइड डाउन किया जाए उस माउंट के उपा अब जब हमने मिस्टेटमेंट अब ये तो होगे ना प्रोसीजर प्रोसीजर और हाँ इसमें अच्छा एक एहम प्रोसीजर है मुझे नहीं पता स्रूशन में लिखा के नहीं लिखा वे के सड़ी थी उसके बज़े से मुझे आदा है एजिंग ने सेल एगरिमेंट क्यों डैमेजिज शाबाश लेकिन पूछा उन्होंने उनसे मैं पूछ रहा था तो डैमेजिज डैमेजिज क्यों देखेंगे क्या हम कोई डैमेजिज क्लेम कर सकते हैं उसे अगर हम अगर कॉंट्रैक्ट में लिखा था कि जिसने भी कैंसल किया वो दूसरे को डैमेजिज बे करेगा तो इसका मतलब वो डैमेजिज हमारी अधर इंकम के तोर पे रिकार्ड होने चाहिए क्योंकि कॉंट्रैक्ट के मताबिक हमने उसे क्लेम किया था तो वो डैमेजिज वाला पॉइंट भी होता है आइंदा जब कभी किसी भी कोई ब्रीज अव कॉन्ट भी जहिंद में रखना है कि ब्रीच ऑफ कॉंट्रैक्ट की वज़ा लेकिन वर्ना डिस्क्लोस कर ले अगर हम रिसीविंग एंड पर लेकिन अगर हमारी तरफ से कॉंट्रेक्ट ब्रीज हुआ है तो फिर तो उसका मतब़ एक्समेंस रिकार्ड होना ही चाहिए वान में कोई प्राब्लम अचा इसमें इफेक्ट ओन रिपोर्ट एफेक्ट ओन रिपोर्ट क्या हाँ अगर इंवेंट्री को लोर फॉस्ट रहने पर रिकार्ड नहीं कि तो मिस्टेट्मेंट अच्छा मिस्टेट्मेंट के लिए हम इस 26 क्योंकि उसने अनर्वी नहीं तो हम जिरो एजियूम कर लेते हैं जिरो कि मिस्टेट्मेंट है 26 मिलियल की तो मुझे बताईए है materiality level के साथ compare करेंगे material क्या है 6.5 मिलियन हाँ तो material है परवेसिव तो नहीं है परवेसिव क्यों नहीं है प्राफिट के 50 परसंट से काम है qualified opinion और आगे क्वालिफाइशल एक्सपर्स qualified opinion on financial statement यह लाइन लिखेंगे कि सिरफ इतना लिखनेंगे qualified opinion लाइन बोल जरा लाइन बोल लाइन बोल लाइन बोल तो अच्छरा अच्छा नेचर और सको मिस्स्टेटमेंट इन बिस्टेस फार कॉलिफर डुमिनियन सेक्शन कालियार यह तो के नहीं नहीं दोनों के immaterial नहीं निकेंगे इसमें क्योंकि मैंने आपको बताया था जब तक immaterial question में clearly खुद नना कह दे हम उसे अपने solution में discuss नहीं करते यानि अगर question में उसने यह नहीं बताया ना कि material के बारे में बिल्कुल silent है तो practically तीनों possibilities होती है immaterial भी हो सकता है material भी लेकिन अग्जाइम पॉइंट हो से हम सिर्फ material पर वेसिव डिसकास करते हैं क्योंकि मार्किंग सीमें स्लूशन में examiner comments में वो सिर्फ यहीं दो चीदों को लेके चलगा है immaterial जब तक क्वेसान में खुद ना कह दे कि मिस्टेट्मेंट यह इसको immaterial है यह अमाउंट ना दे जिरो पॉइंट फाइव मिलियन छोड़ तो जब तक क्लियर ला कह दे इंडियल है तो हमने उसको immaterial को डिसकास नहीं करना क्लियर सेकिंड दूरिंग अड़िट अवस्टैलर लिमिटेट एसल अग्जमेंट इस लार्जेस्ट कॉस्टमर E.L. has recently notified that it will not renew its contract with SL which is due to expire on 30 June 2020. Sales from E.L. constitutes 70% of total revenue. The management has further found that they are in negotiation with E.L. and are hopeful to retain the customer. Here is the procedure. जिन्ने चाय पीनिया चाय पीनिया चाय पीनिया जिन्ने प्रसीजर बताने है प्रसीजर बता दे साबाश मैंजमेंट से पुछेंगे निगोसियेशन का स्टेटस क्या है निगोसियेशन के कोई कॉर्स्पांडन सा उसको चेक करेंगे ये रेंट के बाद स्टेटस चेक करेंगे और किस्टमर का र्रेंज्मेंट किया है के नहीं जाकिस का सब्सी चूट आ सके अगर आल्टरनेट बताते हैं तो देखेंगे किया उन किस्त्रमर केसा हैं रहा हैं निसे लोन गहां से आ गया यहां वहाँ तो ऊस सूरत में कहते हैं कि एक condition long भी है और एक ق्रेस mientras इसमें लोन को ड्सकृस नहीं करना देखें going concern की बहुत हमें कुछ प्रोसीजर जनल होते हैं कुछ हमारे कंडिशन के लिहास स्पेस्फिक होते हैं आपने स्पेस्फिक प्रोसीजर तो सारे बता दी है शाबाट ये ज़्यादा मुश्किल थे लेकिन असान वाली चीज नहीं बता सके कि हमने गोइंग कंसर्ण वाले टॉबिक में पढ़ा था कि जब कई इवन्ट या कंडिशन आइडेंटिफाई हो जाए उसके बाद चार पांच प्रोसीजर क्या परफॉर्म करने हैं याद है गोइंग कंसर्ण के टॉबिक में क्या हमने ये पढ़ा था प्रोसीजर्स टू परफॉर्म ओन आइडेंटिफाईंग इवन्ट या कंडिशन एक तो था ना टू आइडेंटिफाई कर ले चेक कोई इतराज नहीं शाबाज कर ले चेक प्लैनिंग और फिजिबिलिटी बतानी होती है उसके बाद अगर उनने कोई अपने अगर कैशलो फार कॉस्ट प्रिपेर किया है उसकी अजम्शन्स चेक करेंगे इतराज अच्छा उन वाले चार पांच प्रोसीजर में और जो इंस्टून्ट ने प्रोसीजर बताया है फरक किया है वो जो चैप्टर में थे वो जनल है ये स्पेस्टिक है एकजैम में मार्क्स के लिहास से आप डिसाइड करेंगे ज्यादा प्रेफरेंस हमें किसको देनी चाहिए स्पेस्टिक वाले प्रोसीजर को लेकिन अगर मार्क्स जादा और जनल भी लिख सकते है जनल भी हाशा लेकिन जो कि अब मुश्किल वाला बता दिया तो प्राइज आवका हो अब इसके बाद इमपेक्ट टोन रिपोर्ट कौन बताएगा पहले हाथ उटाईए यह भाईजान ने का है अगर गोईंग कंसर्ण है यानि गोईंग कंसर्ण अजम्शन एप्रोप्रियट है ठीक है तो अन्मोडिफाइड ओपीनियन एक्स्प्रेस करेंगे इसमें तीन पॉसिबिल्टीज थी जी बताएगा अब क्वेशन में आप देखे उसने यह नहीं बताया हुआ हमें के कंकुलूइन क्या है क्वेशन में यह नहीं कहा कि गोईंग कंसर्ण अजम्शन एप्रोप्रोप्रेट है के नहीं है क्वेशन के अंदर यह नहीं बताया तो इसका मतलब क्या हुआ हमने तीनों डिसकस करने बाई तीन अजम्शन है एक एक करके तीनों अजम्शन बता देजिए कि क्या होगा जी भाई आब बताएगा अगर गोईंग कंसर अजम्शन एप्रोप्रेट है लेकिन material uncertainty exist नहीं कर रही तो तो unmodified opinion with key argument शाबाश और अगर going concern assumption appropriate है लेकि material uncertainty exist करती है तो unmodified opinion plus material uncertainty related to going concern का पहरा add होगा और अगर going concern not appropriate है तो अगर फानाइंसर स्रेवना going concern basis पे बनी है तो adverse opinion और अगर non going concern basis पे बनी है unmodified opinion plus emphasis of matter paragraph शाबाश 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 तो ये दोनों question clear होगे इस वाले question में inventory है दो involved customer ही है लेकिन इसमें going concern discuss किया इसमें नहीं किया क्यों इसमें largest customer था ठीक है और इसमें बताया है नहीं इसमें ये inventory का और ये going concern क्लियर आगे चलते हैं करें लिस्त audit procedure used in obtaining evidence in relation to inventory count of inventory held in the shops and explain the reasons करें inventory count में कौन कौन से procedure perform करेंगे shops में in relation to inventory count of inventory inventory count के हवाले से क्या क्या procedure perform करेंगे before during after उसने mention किया है कि before during before पताने है during क्या आफ्टर लेकिन ज्यादा focus किस पर करना है during फिर be explain the factors you should consider when placing reliance on work of you ये ये यूजे कोन है यूजे कोई ना कोई expert होगा जिसको हम तो उसके work पर रिलाए करने से पहले क्या procedure perform करने हैं क्या सिरफ एडिक्वेशी ऑफ वर्क के procedure लिखेंगे या competence capability के लिखेंगे लेकि नमबर चार है थोड़े थोड़े यह हैं वो कौन से दिलम में मिलेस्टा है एक एक लाइन के नहीं है competence capability जब लिखते हैं इसके यह लाइन लिखके निछोड़े ना उसके आगए दो-तिन वुएंट्स लिखने हैँ एडिक्वेशी ऑ वक जब लिखना है सिरफ एडिक्वेशी ने च्छोड़े ना उसके लिखने सी डिसक्राइब दार्ड प्रोसीजर यूशूट परफां तो इंशो डैट जूनली इन्वेंटरी इस वैल्यूड करेक्टली सबसे एहम लफ़ा जिसमें पता है वैल्यूड करेक्ट इसका मतलब है सारी इन्वेंटरी के प्रोसीजर नहीं पूछ रहा वैल्यूड इन्वेंटरी इस वैल्यूड यह वैल्यूड उफ कॉस रहा है तो इसका मतलब है सिर्फ नर्वी के प्रोसीजर बताएंगे कि अनर्वीर कास्ट नो नो उनो वैल्यूड क्रेक्टली जब एक दफ़ा उसने कहा दिया बताइए कि fix assets buy किया है परशेज किया है बताएए क्या procedure perform करेंगे to ensure that this fix asset is correctly valued in balance sheet तो cost के भी और addition के तो आगे वह addition के भी और depreciation के नहीं valuation allocation के भी शाबाश शाबाश fix asset के एक्जेंपल रिए अजर्शन सेम है inventory में भी fix asset में भी valuation and allocation procedure different है inventory में एनर्वी की बात करेंगे fix asset में depreciation की बात करेंगे कलियर अच्छा यह भाप में लाजमें क्वेस्टन रिटन फार्म में टेंप्ट करके लाना भिल्कि सारे क्वेस्टन्ज और डिसके मेरी कोशिश होती है ज्यादा से ज्यादा के स्टेड़ी डिसकस करो जितना टाइम हो लेकिन इसका एक नुकसान होता है आप फिर जो केस्टेडी डिसकस हो जाती है इनको भी अटेंट करते हैं इनको भी अटेंट करते हैं रिटन फार्म में शाबा एक, दो, तीन, चार, पांट, शाबा समोसे बजगे हैं? मिले ही नहीं है समोसे? भाई आगे, आगे हैं, आपके पेट की तलाशी लेंगे तो उसमें मिलेंगे, दो, तीन इदर नहीं है एक, आए है ही नहीं है है जाले है यह कुन सा क्वेस्चन है? रिक्वार्मेंट पढ़ लेते हैं पहले? टैने लिस्पा वीकनेसें ने इस से लिए कंट्रोल सिस्ट्रम फॉर कांटींग इंवेंट्री एड डिपू नाइन ये हैं इन्वेंट्री तो पड़ लिए हैं इन्वेंटरी के तो पड़ लिए हैं तो क्या…. वीकनेस изв identify कर सकते हैं और फिर करें यह नहीं सिर्फ weakness identify करनी है कि overcome कैसे करना है explain why it is a weakness and state how that weakness can be overcome यह भी बताना है overcome कैसे करना है कि एटीन चैप्टर 12 में वह assignment में लिखा था एटीन है यह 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 चैप्टर 12 के बंदे चैप्टर 12 है पहले भी कलब कलब के मर गया था दोपहर को यह चैप्टर 12 है अच्छा चुप करके जरा मेरी बाह सुन लें यह question volume 1 chapter 12 का question number 18 a है वा समझा गई है इसे ना करें आपने चाच्छेशे स्मुसें को दे दिया और इन पचारों के स्मुसा भी नहीं दिया यह से ना करें on the day of inventory count you attended depo 9 at dinzy you observed the following activities अब यह activities है अब आग ने बताना है इसमें मसला क्या और उसका हल क्या है pre-numbered count sheets were being issued to clients staff carrying out the count यह तो गुड है यह तो गुड कंडुर सॉझर गुड है देकांट शीड शोर्टर दा inventory ledger balance वार चेकिंग एंस फ़िजिक्ल इन्वेंटरी अब लेजर बैलंस थोड़ी होना कीटो यह थोड़ी होना चाहिए क्ला टीक क्या इन वेंटी शीटकों यह नहीं वरना वह बगार कि ओके करते का ऐसे ही जैसे जीस तरह एक्स्टरनल कंफरमेशन में पॉसिटिफ कंफरमेशन में कस्टमर जब बैलस लिखा होता था तो बगार चेकिंग के साइन कर देता था उसका इलाज हमने क्या निकाला था बलैंक कंफरमेशन ताके खुद से चेक करके मांट लिके इधर भी बलैंक कॉंटी ताके काउंट करने वाला बढ़ा खुद से काउंट करके लिखे मांट लिखे कालियर पहले में एक लिखी तो इसका हल क्या है inventory ledger balance should not be mentioned on stock sheet weakness का हल बहुत अच्छा है असान होता है क्या weakness को अगर कोई काम हो रहा है तो कैदे नहीं होना चाहिए और जो नहीं हो रहा कार मुटरान इन वेंटरी वेर हाऊस और कांट दियू इनिपेंडेंट नहीं है जो इन वेंटरी वेर हाऊस वहीं कांट कर रहा है बले और और मिसाल से बाहर से आना चाहिए independent team should be वरना ये क्या करेंगे टिको काम नहीं करेंगे मिस एप्रोपरेशन को हाइड करेंगे सेल्फ प्रिव्यू करेंगे सेल्फ रिव्यू करेंगे कि सेल्फ रिव्यू ठ्राइज होगा लेकि मोठो जो आइटर के लिए होता है क्लाइंट के लिए थोड़ी होता है अच्छा कंसर्ट वह मैच हां ठीक है ठीक है बिल्कुल कंसर्ट वही मैच सब्सक्राइब दो गज़तियां हो गई कितने नंबर थे जाना ठीक है आगे चले थ्री काउंटिंग टीम्स वर एलोकेटे टू इच एरिया फी इस टौर गएड टीम्स वर अलाओट डिसाइड विच पेर ऑफस्ट पांटे विच इंवेंटरी विद इच एरिया तीम खुद ही डिसाइड कर ले वो गुथम गुथा होई हो गी सारे सब्सक्राइब करने तो यह वीगनेस है तो क्या होना चाहिए क्लियर इंस्ट्रक्शन शुट्ट वे गिवन तू स्टाफ एस तू विच एरिया टू वे वेरिफाइड वे बिस्टेंग स्टाफ वर वांड डे है टू रिमेंबर विच इन्वेंट्री हैड बिन काउंटिड वाद नहीं देनी उनको रिमेंबर नहीं करना चाहिए लिखना चाहिए लिखना चाहिए डाकुमेंटेशन फोरन पी कर लिया और जब यही काम मैं करता कहता हूं कि के स्टेडी जो है पड़े के सलुशन ने लिखना भी है उस वस्क्त क्यों नहीं मेरी बात मांनते सारे लोग यही कहते हैं कि जबानी केस्टेडी क्यों यहां पर यही समझा रहा है कि सारा कहा रिटन में होना चाहिए जबानी इक्रामी दो चीज़े बूल जाती है तो कितनी होगी चार होगी चार होगी लैजर बैलस नहीं था इंडिपेंडने स्टाफ नहीं था टीम को क्लियर इंस्ट्रेक्शन ने दी गई थी तीन होगे और फिर इसी में चो थी कि मार्किंग या टैकिंग नहीं नहीं हो रही चार होगे फिर नेक्स्ट इंफर्मेशन वाज रिकार्ड़ीर रहूंदा काउंट शीट इन पैंसिल अचार हम पता क्या करते हैं प्रैक्टिस में पैंसिल यूज करते हैं ताक्य एंड पे फरक आ जाता है ना कोई तो क्लाइंट से पूछने किदर क्लाइंट बता दे तो ठीक है आगे के लिखते हैं एड दस उदर पड़े हुआ है नहीं तो फिर हम कहते हैं रजा के चलब पूरे ही होंगे पूरे ही होंगे उसको मिटा के टिक कर दिया कुछ जूनिया ऐसे करते हैं जो के गलत है असर में मसला ये होता है कि जब आडिट में कोई भी मसला आप रेज करते हैं ना तो आपको एड्रेस भी खुद ही करना वड़ता है तो इसलिए हम कहते हैं कि रेज ना ही हो तो अच्छा बहरा है इन्फरमेशन वार अच्छा ये भी हो गया एनी इन्वेंटरी नॉट लोकेटिट होंदा प्री नमबर्ड इन्वेंटरी शीट वाज रिकाड़ी नॉन सेपरेट इन्वेंटरी शीट विच वर नमबर्ड बाइस स्टाफ एज ये वर यूज़ अपर नमबर्ड प्री पर लिख देना और वो सफ़ा वो खुद प्री नमबरिंग कर रहे हो तो पहली टीम जो एक्स्ट्रा पेज यूज़ करेगी इसको क्या नमबर देगी और दूसरी टीम तीसरी टीम चोथी टीम उनमें से दो अगर गायब होगे बाद में कठे कर रहे हो पता चलेगा यह होत यसी लिए पता चलेगा उनिक नमबर जाहे सबको तृश्टरी नमबरिंग का फायदा सबको उनिक नमबर जाता है सेम अधार दूब्लीकेट नहीं होता इस यहां पर extra sheet use कर रहे हैं ये ठीक कर रहे हैं लेकिन उसको numbering हुद कर रहे है at the end of the count all count sheets were collected and the numeric sequence of the sheets checked the sheets were not signed she was signed ठीक है अच्छा हमारा case study का एक असूल होता है कि हमने given facts के उपर comment करना जो facts case study में नहीं है उनको नहीं जैसे हमने जब consult पढ़ाने इसमें आपको था 9-10 point थे इसमें हो सकता है 6 हो बाकी के 4 नहीं है क्या बाकी के 4 भी मुझे reproduce कर देने चाहिए नहीं कर दे नहीं कर दे normally इसी तरह होता है case study में जितने points जितनी information दी है लेकिन आई-कैप inventory count में एक procedure के बारे में बहुत sensitive है वो कहता है जब मैं question में silent रहू ना उसके बारे में तो वो procedure इतना एहम है कि बच्चे को खुद से बताना चाहिए कि ये काम होना चाहिए था तुमने नहीं किया ये काम होना चाहिए तुमने नहीं किया क्या भाला valuation damage stock obsolete stock को लैदा से identify करना इस पूरे question में उसने कहीं नहीं बताया अच्छा वैसे ये भी नहीं बताया कि inventory की moment sale purchase stop हुई है कि नहीं ये भी नहीं बताया और ये भी नहीं बताया कि obsolete stock identify लादा से होना चाहिए हुआ के नहीं ये भी नहीं बताया कि third party का stock वो लादा हो गया के नहीं तो हम बाकिये किसी चीज को पर कोई comment नहीं करेंगे सिर्फ एक चीज को पर comment करेंगे जो सबसे हम है valuation कि obsolete stock को लादा identify करना चाहिए था जो इन्होंने नहीं किया तो ये एक procedure जब कभी inventory count के instructions पर comment करना होना ये एक procedure आपने खुद से सोचना है कोईसल में अगर नहीं भी दिया होना खुद से सोचना कि ये होना चाहिए था परफॉर्म कर रहा है के नहीं जो इस case में नहीं कर तो ये एक तरह से hidden adjustment समझे बास उकात counting में वो trial balance में hidden adjustment होती है जो clearly visible नहीं होती ठीक है तो उसी तरह ये भी समझे inventory count instruction में obsolete stock की hidden adjustment है जब कभी question silent हो इसके उपर आपने कहना है इसका मतलब है उसने stock को लाइदा identify ने कि उसे करना चाहिए तो एक ये weakness भी हम इसमें लिखेंगे कि उस्टा को लाइदा identify नहीं किया गया clear होगे ठीक है सबादों होगे ठीक नहीं नहीं बढ़ाना इस नहीं बढ़ाना था इस नहीं बढ़ाना था रीड करके आने सारे मैं टीक के चेक करूंगा आपकी किताब पर तिक लगया हो मैं के नहीं जो पर सीजर पड़ादा आप लिए सिखाया है वहीं देरिया आप ही लगाएंगे तो भाइजान उस्तादों के पास कोईना को गुर होता है जोने नहीं बताया होता कि आपने जिसके उपर टिक लगाया होगा ना मैं आपसे पूछी को समझ आ गया ना आपके आगया मैं को कभी इसका एक्स्प्लेइन करो इसका एक्स्प्लेइन करो वसूल है मारे पास भी बगड़ने के से लिए लाजमी करके यागए ताकि कल का लेक्सर अच्छे तरीके से चल